ये तीन ब्लेड वाला पंका बहुत ही पुराना खिलोना है इसके लिए आपको कागस की तीन पट्टियां दरकार होगी 15 सम लंबाई और 2 सम चौड़ी तीनों पट्टियों को एक दूसरे पर रखें और इने बिल्कुल दर्मियान से तै करें और फिर इने अलग-अलग करें और एक पट्टी लें और दूसरी पट्टी के बंद हिस्से को इसमें फसाएं फिर तीसरी पट्टी को उपर रखें और पहली वाली पट्टी के बंद सिरे में आखरी वाली पट्टी के खुले सिरे दाखिल करें इस तरह से एक फंदा बन जाएगा अब इन तीनों पट्टी को खीच कर ठीक से करीब लाएंगे ये एक मखरूत की शकल बन जाएगी जिस पर ये पंखा गूमेगा अब इसे एक पैंसिल की नोक पर रखें और इसे चलते वे पंखे के नीचे पकड़े तो पंखा पर गूमेगा ये बिलकुल आसान की लवना है और मज़ेदार भी